भारत की नई सेलेक्षन कमेटी ने आज न्यूजिलेंड के खिलाफ पाँच वंडे मैचों के सिरीज के पहले तीन मैचों के लिए भारते टीम की घोशना कर दी है महेंदर सिंग धोनी की अगवाई में ये 15 सदस्य टीम 16 से 29 अक्टूबर के बीच कीवी टीम के खिलाफ पाँच मैचों की वंडे सिरीज खेलेगी इस सिरीज के लिए भारत के अनुभवी स्पिनर रवी चंदरन अश्विन को आराम दिया गया है वहीं रविंदर जडेजा भी टीम में शामिल नहीं है जैन्त यादाओ और हरदिक पंडिया को पहली बार एक दिवसे टीम में शामिल किया गया है केल राहुल, शिकरधवन और भूवनेश्वर कुमार को चोटिल होने के कारण टीम में शामिल नहीं किया गया है यो राज सिंग की भी एक दिवसे टीम में वापसी नहीं हुई लेकिन सुरेश रेना एक बार फिर एक दिवसे टीम में अपनी जगह बनाने में काम्याब रहे अश्विन और जडिजाय के बाहर होने के कारण टीम में स्पिन गेनबाजी की जिम्मेदारी अमित मिश्रा, अक्षर पटेल और जैन्द के उपर होगी तेज गेनबाजो में जस्परीद बूमरा, उमेश यादाव और धवल कुलकरणी को टीम में जगह मिली है वहीं महम्मत शमी को भी आराम दिया गया है हार्दिक पंडिया ओल राउंडर की भूमिका निभाएंगे बल्लेबाजी में कप्तान धोनी और उप कप्तान कोहली के अलावा रोहिस शर्मा, अजिंके रहाने, सुरेश रहना और मनीज पांडे टीम में शामिल है न्यूजिलेंड के खिलाफ 16 अक्टूबर को धर्मशाला में पहला वंडे मैच खेला जाएगा इसके बाद 20 अक्टूबर को दिल्ली में दूसरा और 23 अक्टूबर को मोहाली में तीसरा वंडे मैच खेला जाएगा आखरी दो वंडे मैच 26 सक्टूबर को राची और 29 सक्टूबर को विसाका पत्तनम में खेले जाएंगे और इन दोनों मैचों के लिए टीम की घोषना बाद में की जाएगी